करेंगे हमारी दिली लाइफ में हम बहुत तरीके के शेप से दिन में कई बार टकराते हैं लाइक अभी जस्ट हम आश्रूम की ही बात करें तो यह जो बोड है this is rectangular in shape मेरे हाथ में ही चॉक्स है चॉक्स जो है cylinder in shape मेरे हाथ में पेपर है this is rectangle again square भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है मेरे सामने जो wall clock है वो circle shape की है हम मैं जिस vehicle से आई हूँ उसके जो tires है वो round shape के होते हैं, मेरी shirt में अगर कोई button है, तो button कैसा होता है, again it's in round shape, आप कुछ coins use करते हैं, कुछ transaction करने के लिए आप money use करते हैं, तो आप जो coins use करते हैं, again they are round in shape or you can say circle, so हम हमारी daily life में इस तरीके के shape हों से दिन भर interaction करते हैं, तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जो shapes होते हैं, यह बहुत important role play करते हैं हमारी life में, तो आज हम एक बहुत important shape के बारे में पढ़ेंगे, जो कहलाता है circle, circle को समझने के लिए हम सबसे पहले कुछ अभी जैसे मैंने आपको example दे, coin है, button है, tire है, यह आपको already recall होगे, तो यह जो होते है, circle होते है, but why they are circular in shape, circle को समझने से पहले आपे समझिए कि कोई चीज round shape में है, gold shape में है, like bangle हो गया, ठीक है, तो वो round shape वाले जो figures होते हैं, उसमें से कई figures होते हैं, वो circular होते हैं, वो कैसे होते हैं, वो हम देखेंगे, ठीक है, like जैसे मैंने आपको बता है, bangle हो गया, coin ह 1 rupee coin है, this is my bangle, कुछ designs है, ठीक है, button हो गया, यह सारे figure हम दिन भर देखते रहते हैं, और हमें जरूर लगता है कि यह क्या है, तो यह these all are circular in shape, button हो गया, tire हो गया, tire तो एक ऐसी चीज है, कि without tire, vehicle ही मैजिन नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो यह हो गया आपका tire, कोई भी vehicle without tire नही होगा और जितने भी vehicle हैं, उनके जो tire हैं, वो circular ही होंगे, so why we say these are circular, circular इसलिए कहा जाता है, कि एक particular point से, बहुत सारे जो points हैं, उनका distance जो है, वो same होना चाहिए, so many points, मैं बना नहीं सकती हूँ, uncountable points, ठीक है, यह हो गया, इन uncountable points से, इस point का अगर distance same है, means मान लिजिए, यह 2 cm है, तो यह भी 2, यह भी 2, यह भी 2, यह भी 2, and 2, 2, 2, 2, 2, सब जगे इसका distance जो है, वो 2 होना चाहिए, इस particular point से, इन points का, तभी वो shape, circular shape कहलाएगा, otherwise वो round तो है, but round के साथ वो circle है, कि नहीं है, है ना, तो circle के पहचान जो होती है, वो यह होती है, कि circle जो होता है, उसमें एक points से, उन सारे points का distance जो होता है, वो same होता है, यह condition must है, ठीक है, otherwise it's in round shape, but we are talking about circular, तो आज हम सारा जो पढ़ेंगे, वो circle के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, तो यह हो गया circle का definition, इसको हम अगर geometrical form में लिखें, तो definition क्या होगा, the collection of all the points in a plane, which are at a fixed distance from a fixed point, जैसा मैंने आपको बताया, कि एक particular fixed point से, उन सारे points का distance, जो है वो same होना चाहिए, in the plane is called circle, right, तो अभी जैसा हमने बताया है, कि एक particular point से, उन सारे plane पे जो points है, अगर उनका distance same है, तब ही वो circle होगा, अब मैं एक example के लिए आपको बताते हूँ, कि क्या ये circle है? नहीं, जब तक मैं center नहीं बनाऊं, और center से ये distance same नहीं होगा, तब तक हम इसे नहीं कह सकते कि this is a circle, तो सबसे पहले तो कोई भी round shape उसमें center है, तब ही वो circle होगा, ठीक है? तो ये होगया हमारा circle का definition, अब ये सब आप पिछली classes में भी पढ़ चुके हैं, बट अभी हमें इनको recall करना इसलिए जरूरी है, कि ये सारी terms जो हैं, वो हमारी questions में और theorems में लगेंगी, ठीक है? तो geometry का एक बहुत important part है circle, अभी तक हमने सारे जो shapes पढ़े थे, वो squares थे, rectangle, triangle, means वो lines से, उसमें line segments का ज्यादा use था, अब हम जो पढ़ेंगे वो circle का पढ़ेंगे, ठीक है? So, अभी just मैंने आपको बताया कि एक कोई round shape है और उसमें एक center है, ठीक है? और ये अगर equidistant है हर जगे से, तो ये होगा circle, तो सबसे पहले circle को हम मानली जी नाम देते है, this is a circle C, center को हम कोई एक नाम देंगे, this is a center O and अब इस से हम एक कोई line join करेंगे, मानली जी से हमने नाम दिया O A, so ये क्या होगी? radius, right? O A जो होगी, वो कहलाएगी radius, radius एक ऐसी term है circle में, जो हर जगह पर same होती है, ठीक है? मैं बना नहीं सकती हूँ, इतनी radius इस circle में बन सकते हैं, ठीक है? और वो जितनी भी बनेंगी, वो सब एक ही measurement की, like ये 2 cm है या 1 cm है, तो ये सारी की सारी जो होगी, वो 1 cm होगी, तो सबसे पहली बात तो circle में जो radius होगी, वो याद करने लायक है, क्योंकि पूरे circle में वो radius की measurement सेम होगी, ठीक है? साथ में अगर मैं आपसे question करूँगी, एक circle में कितनी radius हो सकती है? Yes, आपका answer right है, एक circle में uncountable radius हो सकती है, अगर मैं इस में बनाना चाहूँ, तो मैं और पास पास बनाऊंगी, और बना के ये diagram बिगड़ जाएगा, बट बनती ही जाएगी, ठीक है? तो एक circle में, there are infinite many radiuses, ठीक है? तो ये first term हुई circle की radius, radius, radius की के definition हुई? The line segment, आपको इने note करने की सुरत नहीं है, just recalling है आपके लिए ये, the line segment joining the center and any point on the circle, means, ऐसा line segment, जो center से इस circle की boundary के कोई भी point को join कर रहा है, तो वो कहलाएगा radius, ठीक है? तो ये हुआ circle का radius, इसी circle में, अगर मैंने वापस से बनाया, और ये center बनाया है, जिसे मैंने O नाम दिया था, ये circle के अंदर है की बहार है? Exactly, अंदर है, तो अंदर जो भी point होंगे, कहीं भी circle के अंदर, तो वो inside है, ठीक है? और अगर circle के बहार कोई point है, कहीं भी हो सकते है, जो circle के अंदर नहीं है, तो वो क्या कहलाएंगे? वो outside है, right? तो अंदर है, उनको हम कहेंगे interior of the circle, interior of the circle, and जो बहार है, उन्हें हम कहेंगे exterior of the circle, यह छोटी-छोटी terms है, जो अब भी theorem में और questions में लगेंगे, इसलिए एनका recap होना बहुत जरूरी है, circle के अंदर कोई भी point है, means inside of the circle, if any point is existing, तो वो कहलाएगा, that point is interior of the circle, और अगर कोई बहार है, तो वो कहलाएगा exterior of the circle, ठीक है? इतना आपको समझ में आया, राइट, अब radius हमने अभी पड़ा, इस circle है, इसका center O है, this is our radius, ठीक है? हमने center से एक ही तरफ join किया था, अगर इसी से हम इधर भी join कर दे, राइट, अब इसे हम कुछ नाम दे दे, A, B, ठीक है? हमने क्या किया? अभी तक radius के लिए हम क्या कर रहे थे? यह center से circle की boundary पर जो भी point था, उसको हमने join किया एक तरफ, मेंस यहां से लेखे यहां तक, अब हमने यहां से यहां भी अगर join कर दिया, तो यह जो line segment बना A, B, यह कहलाएगा diameter, why this is diameter? because it is passing through the center O, याद रखिये, note करिये, diameter एक ऐसा line segment है, जो center से पास होना चाहिए circle के, तब ही वो diameter होगा, तो अब हम diameter पढ़ेंगे, यह मैं rub कर रही हूँ, ठीक है, आप इसको note down चाहें तो कर लें, बाकी this is just a small recap, देखिये, मैंने आपको बता है, diameter, तो हम इस diameter ही क्यों बोल रहे हैं, अब हम उसके बारे में पढ़ेंगे, this is our center O, अगर हम इतना लेते हैं, तो this is radius, right, और अगर इसी को और continue कर रहे हैं, तो now we are saying this is diameter, तो एक और figure बना रहे हूँ मैं, और मैं आपको बताना चाहा रहे हूँ कि, क्या यह diameter है, so that हम बता कर सकते हैं कि diameter क्या होता है, अब यह diameter है, नहीं, जबकि यह भी एक line segment है, यह circle की दोनो border को touch कर रहा है, यह भी line segment है, जो circle border को touch कर रहा है, but why this is diameter and why this is not diameter, because it is passing through the center O, अभी मैंने आपको बता है कि condition यह must है, कि ऐसा line segment जो circle की center से pass हो रहा है, तब ही वो diameter कहलाएगा, तो अभी यह diameter है क्या? नहीं and this is diameter, yes, तो पहले हम diameter के बारे में पढ़ें, ऐसे कितने diameter हो सकते हैं, जैसे circle में हजारो radius हो सकती हैं, ऐसे ही circle में हजारो diameter हो सकते हैं, बट फिर से repeat करोंगे condition कि वो center से pass होना चाहिए, तब ही वो diameter कहलाएगे, तो what I said, infinite radius हो सकती है circle में, तो in same way I can say infinite diameter हो सकते है circle में, ठीक है? तो radius and diameter now we are through, कि जो line segment center से pass हो रहे हैं, वो सारे की सारे diameter of the circle कहलाएगे, अब आपके दिमाग में question आएगा, कि जब यह diameter है जो center से pass हो रहा है, तो फोई यह नहीं है, तो यह क्या है? अगर मैंने कोई lines ले ली, यह ले ली, यह छोटी सी ले ली, यहाँ पर और छोटी सी ले ली, ठीक है? ऐसी हजारों बना ले हैं, जो center से pass नहीं हो रहे हैं, तो वो कहलाएंगी chord of the circle, chord जो होती है circle में बहुत important term होती है, chord and diameter, what is the difference between chord and diameter? diameter passes through the center of the circle, but chord जो होती है, वो center से pass नहीं होती, ठीक है? तो यह हो गई आपकी chord, अब आपके demand में definitely question आएगा, कि जो chord होती है, वो center से pass नहीं होती है, बट एक chord ऐसी भी तो हो सकती है, जो center से pass हो रही हो, right? तो again यह कहला आएगा, diameter, क्योंकि यह center से pass हो रहा है and इसे हम बोल सकते है, diameter is longest chord of the circle, means diameter भी एक chord ही है, बट diameter और other chords में difference सिर्फ इतना है, कि diameter center से pass होगा, तो diameter एक ऐसी chord होगी, मैं सिर्फ diameter का figure बना देती हूँ, like हमने यह ले लिया, तो diameter एक ऐसी chord होगी, जो circle की सबसे लंबी chord होगी, क्योंकि बाकी जितनी भी होँगी वो उससे थोड़ी छोटी होगी, देखिये मैं बना के बता देती हूँ, यह सारी chords है, यह diameter से छोटी है, इधर भी मैं सारी बना देती हूँ, देखिये, जितनी भी मैंने dotted lines या chords बनाई हैं, वो इस particular lines से छोटी है, तो chord क्या हुआ, simple chord जो center से pass नहीं हो रही है, और अगर वो center से pass हो रही है, तो वो बन जाएगा diameter, and diameter को हम chord बोल सकते हैं, but diameter कैसी chord है, diameter is the longest chord of the circle, objective type या फिलिंदी blanks type questions में यह वाले questions जरूर आते हैं, what is the difference between diameter and chord, या diameter क्या होता है, या radius क्या होता है, या chord क्या होता है, ठीक है, तो जैसे हमने बताया कि circle में infinite radius हो सकते हैं, infinite diameter हो सकते हैं, ऐसे ही infinite chord हो सकती है, आप चाहें तो खुद बना के experiment कर सकते हैं, यह chord हो गई, यह chord हो गई, यह हो गई, यह हो गई, यह हो गई, इधर हो गई, जितनी चाहें आप बिना center से पास करें वाली chords बना सकते हैं main circle में chords भी infinite मेने होती हैं ठीक है पर अगर वही chords center से पास हो जाए तो वो circle की सबसे बड़ी chord होती है measurement के हिसाब से वो circle की सबसे बड़ी chord होती है जिसे हम diameter कहते हैं ठीक है तो अभी आपको diameter clear हुआ and chord clear हुआ chord को पढ़ते हुए हम एक और important term पढ़ेंगे जो हमारी बहुत काम में आएगी like मैंने ये chord बना दी अब हम chord पे आजाते हैं this is our chord A, B और ये center है O ठीक है अब इस circle का मानली जी मैंने piece कर दिया या मेरे पास ये bangle था या कुछ भी चीज है जो circle है ठीक है इसको मैंने इस जगह से काट दिया राइट राइट जब इस जगह से काटा तो मेरे पास क्या बना एक figure ऐसा बना एक figure देखिए accuracy तो नहीं आएगी मेरे बनाने में यह अंदास से मैं बना रही है एक figure मेरा यह बचेगा इनको join कर देंगे तो वापस यह circle बन जाएगा ठीक है यह जो दो parts हमने किये obviously दिख रहा है यह छोटा है और यह बड़ा है means chord ने ऐसा piece किया कि एक piece छोटा बना और एक piece काफी बड़ा बना जो छोटा है यह जो curve है यह कहलाएगा minor arc arc क्या होता है मैं अभी बता रही हूं आपको और यह कहलाएगा major सबसे भाले तो यह minor part हो गया और यह major part हो गया part को circle में जो word use करेंगे that is sector तो यह minor sector हो गया और यह major sector हो गया ठीक है अब यह जो curve होती है circle की जो curveical जो shape है यह यह कहलाएगी minor arc because यह छोटी है and similarly यह बड़ा part है तो यह जो बड़ी वाली curve arc है यह कहलाएगी major arc ठीक है तो circle को chord से जहां हम piece में तुकडे कर रहे हैं वो जो parts होंगे उसके according उनके नाम होंगे अगर छोटा है तो that is minor and बड़ा है तो that is measure यह हमारी chord का naming क्या था AB ठीक है तो हम कैसे लिखेंगे minor arc AB minor arc AB तो हमें understood होगा कि हम इस part की बात कर रहे है और अगर हम लिखेंगे major arc AB means it is understood that we are talking about this part ठीक है जो बड़ा part है that is measure and जो छोटा part है that is minor right so हमने देखा interior exterior and chords minor major सारा हमने पड़ाओ ठीक है so अभी हमने देखा radius chord minor arc major mark minor sector major sector एक बार हिनकी छोटी सी definitions हम पढलें like radius radius हमने पड़ा line segment joining the centre and any point on the circle is called radius ठीक है इसको हमने छोटा सा figure बना के समझाओ ये centre है यहां से कोई जरूर ही नहीं के ऐसा लें आप कुछ भी ले सकते है ठीक है this is O this is V this is means OA and OB are radius and एक circle में infinite radius हो सकती है ठीक है फिर हमने दूसरे is the important term body chord. If we take two points P and Q on the circle the line segment P Q is called chord of the circle means हमने पड़ा के एक circle में हमने कोई दो point ले कहीं भी हो सकते है एक यहां पर है एक यहां पर है P Q ठीक है उनको हमने join किया तो join करने से जो line segment बन रहा है that is chord of the circle और उसी में हमने पड़ा कि अगर यही chord जरूर है नहीं की यहां हो center से भी पास हो सकती है यही same P Q जो है वो center से भी पास हो सकता है तो वो क्या हो जाएगा diameter बन जाएगा diameter is also chord बट वो कैसी chord होगी जो circle की सबसे longest chord होगी बाकि जितनी भी chord हम circle में बनाएंगे आप एगर पर experiment करके खुब सारी draw करिये कहीं से कुछ भी join करिये except center वाली जितनी भी आप बनाएंगे वो सारी छोटी होंगी यह confirm है ठीक है तो diameter अगर हमने बनाया तो वो होगा circle की longest chord क्योंकि बहुत important property है इसलिए मैं बार बार आपको repeat कर रहे हूं ठीक है third हमने पड़ा arc arc थोड़ा सा में इस figure को रब करने a piece of circle between two points is called an arc ठीक है means कोई भी circle this is circle नहीं जब तक मैंने center नहीं बनाया जब तक यह circle नहीं है यह हो गया हमारा circle circle में कोई भी दो point मान लेजिए यह है और कहीं भी आपको जहां मर जीवा ले लेजिए यह जो part है यह minor और यह जो part है यह major इसको मैंने join कर दिया तो यह minor region हो गया and यह major region हो गया means छोटा जो है वो always minor and बड़ा जो है वो major अब इसी को continue करते हुए आपके दिमाग में definitely question आएगा कि मैंने भी यहां छोटा सा लिया अगर हम यहां से तुकडा कर दे circle कत तो center से अगर हमने circle के 2 piece करें तो जरूर जोड़ी हम बड़ा और छोटा ही piece करें नहीं तो हमने center से इसके 2 piece कर दिया तो जब center से अगर हम circle के 2 parts करते हैं तो यह जो दोनों part है कैसे हो जाएंगे देखिए ध्यान से देखिए एक part यह हो जाएगा एक part यह हो जाएगा means हमने equally circle को 2 parts में divide कर दिया तो वो जो equal 2 parts में divide किया वो कहलाता है semi circle means अगर हमने छोटा और बड़ा part किया तो तो वो जो आर्क है जो करविकल shape है यह minor हो गया और यह measure हो गया तो और वो part minor part हो गया और बड़ा part measure part हो गया क्यों हमने circle को छोटे बड़े parts में divide किया अभी हमने क्या करा बिल्कुल equally divide कर दिया equally किया means center से divide कर दिया यह diameter बना कि divide कर दिया एक ही बात है center से जो भी पास हो रहा है that is diameter हमने circle को जरूरी नहीं कि हम हमेशा ऐसा shape ले हमने यह diameter से यहां से divide कर दिया तो यह और यह जो दो part बने यह कहलाएगा semi circle means circle का अगर equal part divide हो रहा है दोनों equal है तो वो कहलाएगा semi circle और you can say half of the circle half word use नह करते हुए हम क्या word use करेंगे है आपर semi circle ठीक है तो यह एक और important term होती है circle में semi circle and एक और important term circle में यह circle है यह हमारी radius है ठीक है यह दो radius है मान लेजी हमने लें this is o a b अभी just मने आपको बता है यह जो arc होगी this is minor this is major यह part जो है this is minor and this is major तो इसी को हम दूसरे words में यह जो part है इसे कहेंगे minor sector and यह जो बड़ा वाला part है जिसे हम line से shade कर रहें यह कहलाएगा major sector ठीक है में छोटा बड़ा और अगर वह हमने equally divide कर दिया तो just मैंने आपको बताया यह दो radius है बढ़ अब यह पूरी diameter जैसी divide कर रहे है ठीक है तो अब यह हो जाएगा semi circle राइट इदो उपर का पाट है semi and नीचे का पाट है वो भी semi और इन दोनों को अगर join कर दे तो again it will become a circle तो circle की यह सारी important properties जो मैंने आपको बताई वो आपको mind में रखना है plus हमने जो पहले पढ़ी है triangle से related property line, line segment जितना भी हमने पढ़ा है parallel lines and all that ऐसा नहीं है कि उसे आप भूल जाए वो भी in questions में या theorems में apply होगा last हमने जो topic लिया था congruency of the triangle वो भी कहीं न कहीं इन में apply होगा means ऐसा नहीं है कि हम circle पढ़ रहे हैं तो सिर्फ circle के बारे में ही पढ़ेंगे पिछला जितना हमने geometry में पढ़ा है वो भी यहाँ apply होगा तो वो सब भी आपको recall रखते हुए हमें आगे बढ़ना है सो अब हम स्टार्ट करेंगे बहुत ही सिम्पल सी छोटी सी theorem है circle की एक खासियात है इस की theorem जो है बहुत ही छोटी छोटी होती है so theorem is theorem number one of this topic equal chord of a circle sub time equal angle बहुत ही छोटी छोटी थे और हम है at the center ठीक है means एक circle ऐसा हमें लेना है जिसमें यह तो होगया हमारा center ठीक है equal chords means chord दे हुँ है जो equal है like मैंने एक यह ले ली एक यह ले ली तो यह दोनो chords जो है equal है value wise अगर हम इन्हें count करें स्केल से नापें तो यह दोनो equal है इसको CD हम नाम देते थे ठीक है equal chords of a circle यह circle से एक angle बना रहे है देखिए इनको अगर join करें तो यहाँ पर एक angle बन रहा है right इसको हम blue कर देते है this is a angle suspended by a chord and similarly यहाँ पर भी एक angle बन रहे है इनको अगर हम join करें इसको हम green कर रहे है so this is our another suspended angle by the chord CD so theorem says अगर chord equal है तो center पर जो वो angle बना रहे है वो भी equal होगा means हमें क्या proof करना है proof में हमें जो लाना है that is angle a o b is equal to angle c o d ठीक है simple सा proof रहेगा concurrency हम पढ़ चुके हैं और जैसा मैंने आपको बताया है कि पिछला chapter जो हमने पढ़ा है वो यहाँ पर बहुत ही काम में आएगा तो देखिए हम कैसे फटाफट proof करेंगे यह हमें to be proof में है ठीक है this is हमें to be proof now we will start our theorem हमें यहाँ given है two equal chords जो की बहुत important छीज दी हुई है की दोनो chords जो है वो क्या है equal है और उनके नाम हमने लिए AB and CD right and हमें जो प्रूफ करना है that is यह तो हमें triangle भी क्या करना पड़ेगा यही लेना पड़ेगा अब आप खुदी देखें यहाँ पर आपको बहुत easy ले दिख जाएगा OA क्या है radius O B क्या है radius OC OD and जितनी भी अगर होती वो सारी क्या है radius and सारी radius circle के क्या होती है equal होती है तो हमें first चीज तो बिलकुल आसाने से मिल गए OA equal to OC and same OB equals to OD यहाँ पर आप लिखेंगे all are because all are radius दो चीज तो हमें मिल गई, तीसरी हमें question मही दी हुई है AB equals to CD क्यों because उनने कहा है chords are equal ठीक है तो थेवर हमारा तो यह भी proof होगया है तीनो S, S, S देखें यह भी S, यह भी S, यह भी S, तो आप लिखेंगे by S, S, S triangles are concurrent इसे में यहां continue कर लेती हूं by S, S, S these two triangles are concurrent और जब congruence ही आ गई तो हम क्या करते हैं C, P, C, T लगा देते हैं triangle के नाम है AOB is congruent to triangle C, O, D ठीक है this is my O and जब यह हो गया so by C, P, C, T we can say that corresponding parts of the first triangle is equal to corresponding parts of the second तो हमने जो भी कहा था वो हमारा इसके through proof हो जाएगा कि angle AOB जो होगा angle C, O, D के equal है बहुत ही simple theorem है इसको as a theorem नहीं as a property याद रखिए कि एक circle में अगर equal chords है दो हो जरूरी नहीं है तीन भी हो सकती है चार भी हो सकती है इसको as a property अगर हम समझें मानले जी ये chord है, ये chord है, ये chord है, ये chord है, ये chord है बाठी चारो की measurement equal है, like ये 2 cm है तो ये भी 2 है, ये भी 2 है, ये 2 है, तो ये जो भी center पे angle बनाएंगी वो भी equal ही होगा because property says कि if 2 chords are equal then substantive angle on the center is also equal, right. So, this was the first theorem which will use as a property in the quotient.